नमस्कार, मैं Priyanka Chaturvedi आज एक नए एपिसोड में एक नई कहानी लाई हूँ। मध्य प्रदेश की बिटियाँ हैं और मेरे साथ मेरी सहयोगी सांसद भी हैं। आज जानेंगे उन्हीं की जुबानी, उनका सफ़र सरपंच से लेकर संसद तक। श्रीमती सम्पतिया उइके जी आज हमारे साथ जुड़ रही हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, धन्यवाद।
आज आप हमारे शो में जुड़ी हैं। लाजमी है कि सबसे पहला सवाल मैं आपसे यही पूछूँगी सम्पतिया जी कि आपका जो इंटरेस्ट है राजनीति में कैसे शुरू हुआ? क्या ये बचपने से आपकी का सपना था या आप चाहती थी कि जब बड़ी होंगी आप राजनीति से जुड़कर संसद में आएंगी?
चूँकि मैं चूँकि मैं अकेली हूँ, मेरी बहन, मतलब हम लोग दो सिस्टर थे और जब हम दो बहन थे तो जब मैं जन्म ली तो वो बताते हैं कि उस समय में बहुत उत्साह रही।
जी।
जब मेरी बड़ी बहन, जब मेरी दादी की अंत्येष्टि लेकर के नर्मदा जी गए तो उसी समय में उनकी डिलीवरी हुई थी और चूँकि पहले गांव में ही डिलीवरी होती थी तो उस समय में नर्मदा जी में जब अस्थि विसर्जन करने गए तो उस दिन मेरी बड़ी सिस्टर का नाम नर्मदिया और जब मैं कार्तिक के महीना में जन्म ली तो मेरा नाम संपतिया। क्योंकि कार्तिक के महीने में हम लोगों के इधर जनजाति समाज में, आदिवासी समाज में जब बेटी होती हैं तो बड़े उत्साह से ढोल धमाका मनाई जाती है कि हमारे घर में लक्ष्मी आई। तो उस बात को लेकर के जब मैं कार्तिक के महीने में जन्म ली तो उस समय में हमारे यहाँ पे जो कि मुख्य फसल होती है कोदो कुटकी और धान, तो बहुत ज़्यादा उस समय में फसल आई थी, बारिश हुई थी, फसल अच्छी आई। तो ये कहा गया कि नहीं, एक तो माँ नर्मदा साक्षात आ गई और दूसरे में संपतिया, मतलब संपत्ति, इतना अच्छा अनाज आई कार्तिक के महीने में, तो मेरा नाम डाल दिए संपतिया, संपतिया, संपत्ति आई।
हम्म। संपत्ति आई,
तो उस हिसाब से तो ये सारी मेरे के दादा दादी ये बताते थे कहानी कि मैं जब पूछती थी कि आ, मेरा नाम संपतिया नर्मदिया ऐसा क्यों रखे सिस्टर का नाम, तो बताते थे कि इसका लॉजिक ये है। तो मैंने कहा चलो अच्छा है।
हाँ।
फिर मैं जब बड़ी हुई तो एक हमारे यहाँ पे प्राइमरी स्कूल थी और उस पर मैं चौथी तक पढ़ी। मेरे नाना जी टीचर थे तो वो चौथी तक मैंने वहाँ पे पढ़ी। और मैं ऐसे परिवार में जन्म ली, बिल्कुल साधारण परिवार, जहाँ पे बहुत जंगल और उबड़ खाबड़ और ऐसी स्थिति थी कि वहाँ पे जब जाते थे मार्केट सप्ताह में एक दिन, तो वहाँ से आने में रात हो जाती थी।
हम्म हम्म।
मेरे जो मम्मी पापा थे तो बहुत साधारण परिवार से मैं उठ कर के आई और मेरे मन में ये था कि मैं पढ़ूँगी।
जी।
तो मेरी माँ जो थी वो कुछ पढ़ी लिखी थी, तो वो हमेशा कहती थी कि बेटा पढ़ना, क्योंकि शिक्षित यदि होगे तो बहुत अच्छा होगा और बेटियाँ एक परिवार से नहीं दो परिवार की लाज रखती है, एक मायके पक्ष की एक ससुराल पक्ष की।
ससुराल।
तो मेरी माँ आठवीं तक पढ़ी थी उस समय में, तो वो कहती थी कि बेटा पढ़ो आप, पढ़ो आप।
तो जब मैं पाँचवीं तक पढ़ी गाँव में और पाँचवीं के बाद मैं धुतका जाती थी पढ़ने, तो मात्र हम चार पांच लड़का लड़कियां जाते थे, आठ किलोमीटर पैदल जाते थे और जंगल ही जंगल, वहाँ पे ना रोड थी ना कुछ नहीं, ऐसे जंगल ही जंगल हम पैदल पढ़ने जाते थे।
जी। हम्म। ओहो।
और वहाँ पे जब आते थे तो शाम भी हो जाती थी, फिर आकर के घर का पूरा काम धाम भी करती थी। और इसके बाद फिर मैं जब आठवीं तक वहाँ पढ़ी और आठवीं के बाद फिर मैं दो साल फिर पढ़ी बमनी बंजर में। तो वहाँ पे मैं बमनी जब पढ़ने जाती थी तो तेरह किलोमीटर साइकिल से जाती थी।
साइकिल।
मात्र दो बहनें हम लोग जाते थे, एक मैं जाती थी और एक पटेल थी रश्मि।
तो उस गांव से कोई और नहीं जाता था, सिर्फ आप ही दो?
नहीं, बस दो ही।
और तेरह किलोमीटर की लंबी हाँ, रास्ता नापते थे, हाँ।
तेरह किलोमीटर हम लोग जाते थे जी। तो वहाँ पे भी वो तेरह किलोमीटर जब मैं बमनी जाती थी पढ़ने तो बीच में बंजर नदी थी और उसकी पाट बहुत चौड़ी थी बंजर नदी, तो बारिश के समय में बहुत बाढ़ आती थी, तो वहाँ पे भी कोई पुल नहीं थी, एक छोटी सी डोंगी में हम लोग पार करते थे, साइकिल को रखते थे उसी में और पार करते थे।
जी।
तो जब बारिश के समय में मैं जब स्कूल जाती थी, हम लोग दोनों थे, आगे पीछे कभी मैं थक जाती थी तो वो चलाती थी और वो थकती थी तो मैं चलाती थी।
हम्म। हाँ। अच्छा, एक ही साइकिल पे आप दोनों सवार होकर जाते थे?
तो एक ही साइकिल पे, इतने संसाधन नहीं थी कि हम साइकिल डबल डबल ले पाते, तो एक ही साइकिल में हम लोग जाते थे।
ओह! हाँ जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ।
तो जब स्कूल से वापस हुई साढ़े चार बजे पाँच बजे हम लोगों की जैसे ही छुट्टी होती थी, तो हम लोग उस समय में चना फूटा जो चने के वो रख लेते थे, तो भूख लगती थी तो उसको खाते खाते आते थे।
हम्म। हम्म। वो खा लेते थे।
तो जब आए जब नदी के किनारे, तो ऐसे हम लोग बैठे उस डोंगी में, साइकिल को रखे और हम दोनों बहन बैठे।
हम्म।
तो जब हम लोग बैठे तो एकदम तूफान आई, आंधी, तो उस समय में वो डोंगी में पानी भर गया और हम लोग बह गए।
हाँ। हे हाँ। ओहो!
तो जब बह गए तो काफ़ी नीचे तक, चूँकि मेरे को तैरने आती थी, उसको भी आती थी रश्मि को, तो हम लोगों के गांव में तालाब थी, बड़ी तालाब, तो उस तालाब में हम लोग तैरते भी थे, तो वो हम लोगों के नेचर पे रही।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो जब हम लोग तैर करके और काफ़ी आधा किलोमीटर दूर जा करके, साइकिल तो नहीं मिली बट आधा किलोमीटर दूर जा करके हम लोग बेशरम और झाड़ी को पकड़ करके और पार किए।
हाँ। राइट।
जब घर आए तो हम लोगों के, जब मेरे मम्मी पापा नहीं थे, मेरी बड़ी सिस्टर थी, बहन थी, तो उनको हम लोग जमाई के रूप में घर पे रखे थे कि देख रेख के लिए जीजा जी और सिस्ट मतलब बड़ी बहन मेरी घर पे रहती थी।
हाँ, हाँ। अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ। जीजा जी जो थे। हाँ, बहन।
तो जब घर पे आए तो मेरे जीजा जी अभी भी हैं, बहन ख़त्म हो गई, मम्मी पापा भी नहीं हैं, पर जब घर पे आए तो जीजा जी हम लोगों को मारे भी, मेरे को मारे कि बोले ये हाँ इतने लेट क्यों किए आप जी, तो इतने लेट कहाँ थे आप, सात बजे आप घर पहुँच रहे हैं करके।
हाँ। अच्छा। उनको लगा कि आप कहीं और हाँ, मस्ती में लग गई होंगी। ओहो!
तो जब मैं बताई ये सारी चीज़ें तो उनको भी दुख हुआ। फिर वो उन्होंने बोले, मेरे को घर में गुड्डी बोलते हैं, तो बोले कि गुड्डी कोई बात नहीं, मैं मार दिया उसके लिए क्षमा चाहूँगा करके। तो फिर आ, उस समय में मैंने माँ की और पिताजी की फ़ोटो के सामने खड़े होकर के मैंने प्रतिज्ञा की थी कि मैं आज जिस कारण से मार खाई, या तो मैं IAS अधिकारी बनूँगी या फिर मैं कोई राजनेता बनूँगी और इस गांव की पुलिया को मैं बनवाऊँगी और यहाँ तक रोड भी मैं बनवाऊँगी करके। तो मेरे को उस समय में मैंने संकल्प ली मम्मी पापा के, मेरी उस समय में चौदह, तेरह चौदह साल की थी।
क्या उम्र थी आपकी?
तो उसी समय में मेरे मन में ये आया कि मैं अच्छा पढ़ूँगी और या अच्छा अधिकारी बनूँगी जो मेरे हाथ में पावर भी रहे और मैं या कोई अच्छा नेता बनूँगी तो मैं यहाँ पे इस पुल पे यहाँ पे काम करवाऊँगी।
काम करूँगी।
तो फिर मैं पढ़ी और इसके बाद फिर जब मैं बारहवीं के बाद मैं मंडला में आई तो चूँकि मम्मी पापा थे नहीं तो और बहुत साधारण परिवार से थी, तो मैं छात्रावास में फिर एडमिशन ली मंडला रानी अवंतीबाई में।
हम्म। नहीं। हम्म।
तो वहाँ पे फिर मैंने पढ़ी और बारहवीं पास की वहीं से, और बारहवीं पास करने के बाद फिर मेरी शादी कर दी।
हाँ।
फिर मेरी शादी हुई तो जब जैसे ही मैं शादी करके आई तो मेरे पतिदेव थे पटवारी, वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में थे, डिंडौरी ज़िले में।
हम्म। जी। जी। जी।
और मेरे जो ससुराल में जो मेरे सास ससुर थे तो सास ससुर बहुत वृद्ध थे। माँ जो मेरी सासू माँ थी वो पैर से भी थोड़ी लंगड़ी थी, तो उनकी बहुत सेवा की मैं।
ओहो।
और इसके बाद फिर
आपने अपने पति को कभी अपनी प्रतिज्ञा के बारे में बताया?
हाँ बताई बताई मैं मैंने कहा कि मैं चाह रही थी मैं और आगे पढ़ूं, पर चूँकि मेरी बहन और मेरे जीजा जी शादी कर दिए, पर मेरे मन में ऐसा एक सपना थी करके, तो मेरे ससुराल वालों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, मेरे पतिदेव ने मुझे बहुत सपोर्ट किए।
बताया था। हाँ। हाँ। जी हाँ। हम्म। आप राजनीति में जुड़ चुकी थी तब तक?
नहीं, उस समय में नहीं थी मैं।
नहीं।
उस समय में जब मेरी शादी हुई तो शादी के बाद जब पतिदेव अपनी ड्यूटी करते थे, मेरे को बोले कि आप भी चलो साथ में, चूँकि जहाँ पे मेरी शादी हुई थी वहाँ से 200 किलोमीटर दूर मेरे पतिदेव नौकरी करते थे।
हाँ। जी। हम्म। ओह।
तो मेरे को बोलते थे कि आप साथ में चलो, तो मैंने कहा नहीं, मेरे जो माता पिता सास ससुर हैं उनकी मैं सेवा करूँगी, चूँकि एक पैर से वो चल नहीं पाती, तो मैं नहीं गई।
सास ससुर, हाँ। हाँ, चल नहीं पा रहे थे।
तो जब मेरे को ऐसा लगा कि मैं बारहवीं पढ़ी हूँ, तो मैं बारहवीं के बाद मेरे को ऐसा लग रहा है कि कुछ करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो मैं गांव के जो हमारे ससुराल गांव थे वहाँ के उन आ, महिला मंडल बनाई, आदर्श महिला मंडल जी, और महिला मंडल के माध्यम से मैं बैठना शुरू की मंदिर में।
हम्म। आपने बनाया। हम्म। हाँ।
और जब वो मंदिर में हम लोग सप्ताह में दो बार बैठते थे, फिर उनसे मैं पूछी कि चूँकि यहाँ पे अच्छा स्कोप है बच्चों को पढ़ाने के लिए अच्छा है, तो मेरी छोटी सी घर थी, वो घर के सामने बहुत बड़ा आम का पेड़ था, तो वो आम के पेड़ के नीचे मैं पूरे गांव के बच्चों को पढ़ाती थी।
हम्म। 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 हाँ। आप क्लास लेती थी? ओह।
फिर गांव चूँकि मालगुजारी गांव थी, वहाँ ब्राह्मण परिवार से जो मालगुजार थे, पांडे परिवार के।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो उनसे मैंने जा कर के बोली कि बुआ मैं छोटे छोटे बच्चों को पढ़ाना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि ये बच्चों के साथ मेरा भी टाइम बीते और मैं चूँकि पढ़ी लिखी हूँ तो और जनजाति समाज में काफ़ी मतलब ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, आठवीं दसवीं पढ़े और शादी कर देते हैं।
हम्म। बीते। जी।
तो उस समय में तो मैंने उनसे निवेदन की तो उन्होंने कहा बिल्कुल बेटा एक स्कूल खोल लो आप।
हम्म हम्म। हाँ।
तो फिर मैंने सरस्वती शिशु मंदिर के नाम पे वहाँ पे स्कूल खोली और सरस्वती शिशु मंदिर में मैं नब्बे से लगातार अंठानबे तक बच्चों को पढ़ाने लगी और पूरे गांव के बच्चे वहाँ पे पढ़ते थे।
हम्म। हम्म। पढ़ा रही थी। हम्म।
और उसके साथ साथ जो तीन चार गांव थे उन गांव के बच्चों को भी वहाँ पे भेजने लगे कि नहीं इनका रिजल्ट अच्छा है और पूरा समय पढ़ाती हैं।
हाँ।
और
तो वो टेंथ तक पढ़ते थे बच्चे?
हाँ, टेंथ तक पढ़ते थे बच्चे
टेंथ तक, ओके।
और रिजल्ट भी अच्छी मिली। फिर जब देखे लोगों ने, आसपास के गांव के लोगों ने भी कि नहीं वो फलाने की बहू तो बहुत अच्छा पढ़ा रही है और अच्छी है, ऐसा करके एक्टिव है।
अच्छा कर रही हैं। हम्म।
तो फिर जब पतिदेव आए तो और मेरे जो ससुर जी थे तो उनसे हमारे जो गांव के मालक थे उन्होंने प्रस्ताव रखे कि इस गांव में ना पानी है, और वो तो मायके की शुरुआत की थी, मैं ये ससुराल की बता रही हूँ, यहाँ ना रोड है ना पुल है और ना ही यहाँ पे पानी है ना बिजली है।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ। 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 हाँ।
तो ऐसा क्यों ना हो कि ये जनरल सीट है, इसमें ये बहू को अपन सरपंच बनाते हैं।
हाँ। बहुत बढ़िया।
तो नाइन जनरल सीट थी।
जनरल सीट पे।
तो नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन में जब पंचायत के इलेक्शन हुए चुनाव, तो उस समय में मेरे सामने प्रस्ताव आया। तो मेरे यहाँ पतिदेव को पहले और ससुर जी को पहले वहाँ के मालक थे, उन्होंने कहा कि हम ऐसा ऐसा सोचे हैं कि बहू अभी बच्चों को पढ़ा रही है, पर बोले हैं हम ये चाह रहे हैं कि गांव का विकास करना है, तो ऐसे कोई समझदार महिला को हम खड़े करें, भली जनरल सीट है।
तो कितने साल आप आ, आ, सरपंच बनी रही?
मैं सरपंच रही दो हज़ार नाइन्टी एट से, नाइन्टी एट नाइन्टी नाइन में इलेक्शन हुए और मैं दो हज़ार तीन चार तक मैं सरपंच रही।
जी। जी।
और जब दो में मेरे काम देख करके मैंने जब चुनाव लड़ रही थी तो उस समय में पूरे गांव के लोगों को मैंने निवेदन की कि मैं इलेक्शन से चुनाव ना लड़ूं।
हम्म। हम्म। हाँ।
यदि एक तो मेरे जब पतिदेव ने कहा मेरे को कि आप सरपंच गांव वाले चाह रहे हैं कि आप सरपंच राजनीति में आए, तो मैं रोने लगी कि मैंने कहा कि IAS अधिकारी आईपीएस तो नहीं बनी, पर सरपंच मेरे मन में था कि मैं राजनीति में जाऊंगी करके।
हाँ। हाँ।
तो उस समय में मेरे को बड़ी खुशी भी हुई और खुशी की आँख आंसू आ गए।
आंखों में हाँ, आंसू आ गए।
तो मैंने पतिदेव के को प्रणाम की दोनों हाथ से और मैंने कहा कि ये क्या बता रहे हैं आप, तो कहे हाँ ऐसे पूरे गांव से और हाँ और मालिक के यहाँ से खबर आई है कि बहू को सरपंची के चुनाव लड़ाएंगे।
मांग उठी है।
तो फिर मैंने कहा कि मैं एक शर्त पे लड़ूँगी कि मेरे अगेंस्ट में कोई चुनाव ना लड़े, तभी तो विकास अच्छे से कर पाऊँगी मैं, ऐसा मतलब मैंने प्रस्ताव रखे, ऐसा हुआ।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म। तो ऐसा हुआ? वाह।
और फिर मैं पूरे गांव को लेकर के सबसे पहले स्वच्छता में पूरे गांव में सीसी रोड बनाई, नाली बनाई।
अच्छा।
और जो अनपढ़ थे, जो बहनें पढ़ी लिखी नहीं थी, उन बहनों को मैं अपने घर पे बुला करके उनको साक्षर कराई, नाम लिखना, सिग्नेचर करना, ये सारी चीज़ें उनको सिखाई, आ अनर का गिनती, ये सब चीज़ें।
हम्म। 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 हाँ। हाँ।
तो वो सब बहनें साक्षर हुए।
हम्म।
जब उस समय में अब्दुल कलाम जी थे तो मेरे को दो हज़ार दो तीन में उन्होंने राष्ट्रपति पुरस्कार दिए कि पूरे गांव को आपने साक्षर बनाए करके।
जी। क्या बात है।
फिर इसके बाद फिर जब तीन चार में चुनाव आए तो फिर उस समय में मैं जिला पंचायत अध्यक्ष बनी।
अच्छा।
और जब जिला पंचायत अध्यक्ष बनी तो अब चूँकि पद थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उस समय में मैंने महिलाओं के लिए बहुत काम किए। महिलाओं मैं जहाँ पे भी जाती थी, पूरा हमारा ज़िला आदिवासी ज़िला है, चाहे वो डिंडौरी के हैं, बालाघाट के हैं, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, ये पूरा हमारा बालाघाट एरिया है।
हम्म। एरिया है।
तो वो पूरा मतलब ट्राइबल एरिया है, जनजाति का। तो वहाँ पे मैंने देखती थी कि और पूरा फॉरेस्ट एरिया, तो वो बहनें घर पे अपने जो भी पेज भाजी वो लोग बना देते थे और वो जंगल जाती थी और जंगल में लकड़ी लेकर के आती थी और दूसरे दिन शहर में ले जा कर के लकड़ी बेचती थी।
हम्म, हम्म। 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 बेचती थी।
तो उनके पैरों में देखती थी चप्पल भी नहीं है, तप तपाते धूप में ऐसे आती थी जाती हैं।
हम्म।
तो मेरे मन में एक भाव आया कि मैं अब इन बहनों के लिए कुछ करूं, क्योंकि मेरे समाज के हैं तो मेरी नैतिक जिम्मेदारी बनती है।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
तो उन बहनों को मैंने सेल्फ हेल्प ग्रुप में जोड़ने का काम किया और उन बहनों को मैं हर गांव-गांव में जा कर के मीटिंग लेती थी। थी तो मैं एक पंचायत की सरपंच, पर ऐसे चौदह पंद्रह गांव में जाती थी और वहाँ के, हाँ, वहाँ के सबको बैठाल करके पेड़ के नीचे और उनकी बैठक लेती थी, उनको समझाती थी कि आप काम करते हैं तो आपको कितनी मजदूरी मिलती है।
हम्म, हम्म। हाँ, कि आपने सोचा कि हाँ, सबको बेनिफिट होना चाहिए।
तो उस समय में बहुत कम मिलती थी, पच-, पचपन रुपये, छप्पन रुपये।
हम्म। हम्म, हम्म।
उसमें से उनको बोलती थी कि आप दस दस रुपया बचाओ।
बचाओ।
और उस समूह की मैं खुद भी मेंबर थी, दस बहनों में से एक मैं भी थी।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो उनके साथ बैठती थी और बैठ कर के उन लोगों को हिसाब किताब बताती थी। और हाँ, और उस समय में सेंट्रल गवर्नमेंट वो आ, सेंट्रल बैंक थी, तो उसमें हम लोगों ने खाता खोला था।
सिखाती थी। खाता खोला।
तो उसमें हर सप्ताह में दस दस रुपये, दस दस रुपये बचा करके हमने वो सेल्फ हेल्प ग्रुप स्व सहायता समूह के माध्यम से काम किए।
तो फिर ये पंचवर्षीय हुआ, लोगों को दिखने लगा काम। फिर दूसरी पंचवर्षीय में भी लोगों ने कहा कि नहीं इन्हीं को हम निर्विरोध सरपंच बनाएंगे।
हम्म।
तो मज़े की बात यह है कि मैं मना भी करती थी कि नहीं नहीं नहीं, अब मेरे को नहीं बनना है। तो चाहे वो कांग्रेस के हों, गोंडवाना के हों, हर दल के लोग कहते थे कि नहीं, बहन जी का काम अच्छा है, इन्हीं को आना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और फिर मेरे को दूसरी बार भी सरपंच बनाए और मेरी पार्टी का भी सपोर्ट रहा माननीय शिवराज सिंह चौहान से।
हम्म। हम्म। आपने एमएलए एमएलए लड़ने का नहीं सोचा कभी?
नहीं, एमएलए का मेरा नहीं हुआ, क्योंकि मैं जब 2013 में जब इलेक्शन थे तो उस समय में, उसी समय में मेरे यहाँ पतिदेव शांत हो गए, पतिदेव नहीं रहे।
नहीं। हम्म। हाँ।
और उस समय में पार्टी को ऐसा लगा कि इनको एमएलए बनाना चाहिए करके।
हम्म।
तो उस समय में जिन लोगों ने तीन चार लोग प्रत्याशी थे, हमारे यहाँ खुद भी पंचायत राज मंत्री थे देव सिंह सैयाम जी, वो रनिंग विधायक थे, और उसके अलावा पूर्व विधायक थे शिवराज शाह, तो वो भी प्रत्याशी थे, एक और प्रत्याशी थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसे एक ही पार्टी से तीन जेंट्स, हाँ, एक से बढ़ के एक अच्छे पैसे वाले और अच्छे नामी नाम के लोग वो टिकट मांग रहे थे।
एक से बढ़कर एक का, हाँ, हाँ। हाँ। हाँ।
तो उस समय में जब मेरे पतिदेव शांत हुए, और अभी वर्तमान में जो कृषि मंत्री हैं वो हमारे यहाँ प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे मध्य प्रदेश के तोमर जी, और शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री थे।
तोमर जी।
तो उन लोगों ने जो भी सोच करके मेरे काम को देख करके उन्होंने कहा कि नहीं, इनको टिकट मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और मैं कहीं से मतलब ना टिकट की दावेदारी भी नहीं की थी।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात है कि मेरे यहाँ उसी समय में पतिदेव शांत हुए थे 2013 ही में, डेढ़ महीने हुए थे, तो मैं क्षेत्र में निकली नहीं, पर मन पार्टी ने मुझे एमएलए की टिकट दिए और दिए तो मैं 1700 वोट से हारी,
हम्म। अच्छा, दिए थे। ओह, काफ़ी कम मार्जिन है।
काफ़ी कम मार्जिन में, 89 मतलब उन्यासी हज़ार वोट मुझे मिले।
हाँ। हाँ, हाँ।
और जबकि मैं गांव में निकल भी नहीं पाई थी। जब वो मेरे पतिदेव शांत हुए थे तो उस समय में मैं अनबैलेंस हो गई थी बहुत ज़्यादा। तो ऐसे कंडीशन में मैं दो तीन गांव निकली और फिर मैंने सॉरी बोल दी कि मैं अब नहीं निकल पाऊँगी, मेरी हिम्मत नहीं है।
आपका सबसे बड़ा सपोर्ट सिस्टम वही था।
हाँ, सबसे बड़ा सपोर्ट सिस्टम मेरे पतिदेव थे। और जब वो उनके जाने के बाद फिर मैं एकदम टूट गई, तो मैंने कहा अब नहीं, मैं अब नहीं लड़ूंगी करके।
बच्चों की क्या उम्र थी तब?
छोटे-छोटे थे उस समय में बच्चे, बहुत छोटे थे। तो फिर मैंने मना कर दी थी चुनाव लड़ने के लिए, पर अब पार्टी ने दिया तो उसका सम्मान भी करना ज़रूरी था।
बिल्कुल।
तो उस हिसाब से मैंने लड़ी। मेरे पूरी टीम, महिलाएं, सब लोग जा कर के बहुत उत्साह के साथ अच्छा काम किए, जिसके कारण से इतना आ, मुझे वोट मिले। और जब उस समय में मैं जिला पंचायत अध्यक्ष थी और फिर इलेक्शन हुए तो फिर से मैं फिर निर्विरोध मेरे को जिला पंचायत अध्यक्ष बनाए।
हम्म। जि, जिता दिया।
मैंने मना भी की कि मैं नहीं अपने में अब मैं टूट चुकी हूँ, अब मेरे जो सपोर्ट थे वो नहीं रहे तो अब मेरे को वापस गाँव जाना चाहिए करके। तो फिर गाँव मतलब जो मेरे शुभचिंतक थे वो सभी लोगों ने कहा कि नहीं नहीं आपको लड़ना चाहिए, आपका काम अच्छा है। फिर निर्विरोध मेरे को फिर जिला पंचायत अध्यक्ष रही तो 2017 तक मैं जिला पंचायत अध्यक्ष रही। और जब जिला पंचायत अध्यक्ष रही तब तक मैंने बहुत सेल्फ हेल्प ग्रुप ऐसे लगभग सोलह हज़ार सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए।
कितनी महिलाएँ जुड़ी हुई हैं उससे?
डेढ़ से दो लाख महिलाएँ।
वाह, तो वो तो आपकी सबसे बड़ी समर्थक होंगी।
जी और ये सौभाग्य है कि जी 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 और उनको बहुत आ, फिर मैं इनकी मतलब पतिदेव के जाने के बाद मैंने अपनी बेटी की शादी की, बड़ी बेटी के।
आपके बच्चे, आपके बच्चों को क्या लगता है आपके बारे में, आपके राजनीतिक सफर के बारे में? हाँ।
उनकी शादी भी आ, उनकी उम्र भी लगभग ऐसे ही थी बीस इक्कीस साल के।
हम्म, हम्म।
और वो ग्रेजुएशन कर ली थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
और दमाद जी हैं तो वो बैंक मैनेजर हैं Maharashtra में।
जी, जी। हम्म, अच्छा।
और अच्छा परिवार मिला और बेटी भी अच्छी हैं, पढ़ी लिखी हैं, उनके एक बेटा है।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ।
और दूसरी बेटी की शादी फिर मैंने उसकी भी शादी की तो उसकी भी इक्कीस बाईस साल की थी तो उसकी भी ग्रेजुएट करने के बाद और वो लॉ की हुई हैं और दमाद जी मजिस्ट्रेट हैं और उनके दमाद जी के फादर भी वो हैं, अपर कलेक्टर हैं और बड़ी वाली बेटी के फादर भी जॉइंट कमिश्नर हैं भोपाल में।
हम्म। हाँ, ग्रेजुएट करने के बाद। अच्छा। वेरी नाइस। हम्म, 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 हम्म। अच्छा, हाँ, इंटरेस्टिंग।
तो अच्छे परिवार दोनों के लिए अच्छा मिले।
तो, अ, किसी का राजनीति में ऐसा मन लगता है कि हम राजनीति से जुड़े हैं, आपके बेटे?
नहीं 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 आ, मेरे को पीछे से वो सपोर्ट करती हैं, चिंता करती हैं।
हम्म।
एक बेटा है और बेटा मेरा काम धाम देखता है पूरा।
हम्म। हम्म, हाँ।
और जो मैंने शादी की बिटिया बना करके जिनको लेके आई तो वो बहू के परिवार में कोई नहीं है उनकी, बहुत बहुत ही ज़्यादा गरीब परिवार की थी और उनके आगे पीछे कोई नहीं थे।
हम्म, हम्म, हाँ, हाँ। अच्छा।
उनकी नानी थी, वो पढ़ाई थी उसको आठवीं तक।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर उनको मैं शादी की कि मेरे को वो बेटी पसंद आई तो मैंने कहा कि मेरे को कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ बेटी चाहिए।
हाँ। हम्म। हम्म।
और सौभाग्य से उस समय में नवंबर के महीने में जब हाउस चल रही थी तो मेरा एक मेरे मतलब ज़िंदगी का सबसे बड़ी उपलब्धि कि मेरे बेटे में माननीय पीएम साहब आए, सीएम साहब आए और पूरे उपस्थित हुए थे।
हम्म। हम्म। हम्म, अच्छा।
और जी।
एक सवाल है मुझे मेरा आपसे, अभी जो हाल ही में 100 करोड़ वैक्सीन का आंकड़ा पार हुआ है, उसमें आपने एक डांस किया था, उसको सेलिब्रेट करने को, तो डांस तो ऑब्वियसली आप यहाँ पे नहीं दिखा सकते, पर ऐसा कोई गीत होगा वहाँ का आपकी, जहाँ से आप, अ, रह, रही हैं, जहाँ पे आपने समय बिताया है, कोई ऐसा गीत जो आप सुनाना चाहते हो, ज़रूर सुनाएं।
जी। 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 जी।
मेरे मन में एक हमेशा मतलब एक गीत आती थी कि मैं ये गाती थी हमेशा और गुनगुनाती रहती थी कि बनाबो बनाबो बनाबोगा मेरे गांव ला सुंदर बनाबो।
हाँ।
ये गीत मैं हमेशा गाती थी और मन में भी ये बात थी और मैं सबको भी बताती थी और जहाँ पे भी कोई ऐसे ट्राइबल क्षेत्र में जाती तो वहाँ पे एक गीत को गाती थी और वहाँ पे भी मैंने गाई भी थी और नाची भी थी।
जी। अच्छा।
क्योंकि हमारे यहाँ पे डीएम कलेक्टर महिला है, तो उनके साथ मैंने बैठी और मैंने कहा कि अ, अपने यहाँ पे ज़िले में कौन-कौन से ऐसे गांव हैं जहाँ पे वैक्सीन ज़ीरो है।
हाँ। हम्म।
तो उन्होंने बताई कि बोले मैडम ट्राइबल क्षेत्रों में, जनजातीय गाँवों में यहाँ पे वैक्सीन लगाने में डर रहे हैं लोग, जो भी कारण हो, और लोगों ने अफवाह भी उड़ाए कि लोग मर रहे हैं मर रहे हैं करके, तो इसके कारण से बोले गांव में वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं।
हम्म। हाँ। हाँ, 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 बहुत सारी, हाँ।
तो मैंने कहा जो ऐसे गांव हैं वहाँ पे आप मेरे को बताएं।
हाँ।
तो उन्होंने लिस्ट दी, तो लिस्ट दी तो उन गांव में हम लोगों ने पता किया तो एक भी लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई।
हाँ। हाँ।
तो फिर मैं उस गांव में डीएम को लेके गई और उस गांव में स्वास्थ्य विभाग के हमारे पूरी अमला को लेके गई और वहाँ जा कर के फिर मैंने बात की और बात किए।
हाँ। हम्म।
फिर वहीं से मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से भी बात की तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा कि आप पूरे क्षेत्रों में, ट्राइबल क्षेत्रों में जा कर के, चूँकि आपके समाज, आपकी बोली भाषा में आप उनको मोटिवेशन करें और उनको सबको प्रेरित करें।
हाँ। हम्म।
तो फिर हम अपनी बोली भाषा में गीत भी बनाए और अब फिर जा कर के वैक हाँ जाबो जाबो रे वैक्सीन लगवाने जाबो रे करके, तो वहाँ पे हम लोगों ने, सब लोगों ने आ, पूरे वहाँ पे हम लोग अपने जो फेवरेट हमारे लोगों की कल्चर है वो कर्मा है, कर्मा गाते हैं।
हम्म, क्या है वो गीत? अच्छा। हम्म। हाँ।
तो वो हम लोग वहाँ पे कर्मा नाच करके बैगा लोगों के साथ, सबके साथ, क्योंकि मेरे यहाँ पे आदिवासी और बैगा बाहुल्य गांव है, तो वहाँ पे हम लोगों ने डांस किए।
हम्म, हम्म, हाँ। हम्म, हम्म।
आप बिलीव नहीं करेंगे कि हम वहाँ पे चार घंटे रहे, चार घंटे में पूरे गांव के लोग माननीय प्रधानमंत्री के नाम से हाँ वैक्सीन सब लोगों ने लगवाया कि अरे हमारे प्रधानमंत्री फ्री में लगवा रहे हैं तो हम लगवाएं।
हाँ। वै, वै, वैक्सीनेट कराने। अच्छा
तो उनको ये भी भ्रम था कि इसमें पैसे देना पड़ेगा, सौ रुपया की एक वैक्सीन करके, किसी ने ऐसा बोला होगा।
जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ। बोला हुआ था। हम्म।
तो उनको ये भी था कि हम कहाँ से पैसा देंगे और पैसे से हम लगवाएं भी और मरें भी, तो <laughs> इसलिए वो डरते थे।
जी। <laughs> हाँ, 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 हाँ।
फिर हम लोगों ने उनको बताया कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने फ्री में वैक्सीन लगवा रहे हैं और आप लोग लगाएं, हम लोग भी लगवाए हैं करके।
हम्म।
तो फिर वो सब पूरे आज की डेट में पूरे गांव में वैक्सीन लग गया।
काफी आंकड़े बढ़े हैं।
जिन जिन गांव में गई पूरे गांव हंड्रेड परसेंट हो गया।
क्या बात है। तो ये तो आपका हंड्रेड परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन है सौ करोड़ वैक्सीन में।
हाँ जी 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 बिल्कुल बिल्कुल हाँ जी।
बहुत बढ़िया। तो हमारे शो की एक प्रथा है जहाँ पे मैं जो भी गेस्ट आते हैं हमारे साथ जुड़ते हैं, अपनी कहानी हमें सुनाते हैं, हम उनके साथ एक सेल्फी लेते हैं।
जी।
वो सेल्फी हमारे लिए यादगार रहेगा, उम्मीद है आपके लिए भी यादगार मोमेंट रहेगा।
जी। जी।
तो एक सेल्फी आपके साथ लूंगी मैं।
जी।
जाते जाते आपसे एक सवाल ज़रूर पूछना चाहूँगी। बहुत सारी बेटियाँ आपकी कहानी देख रही होंगी, बहुत सारी बेटियाओं को आपने एम्पावर भी किया अपने सेल्फ हेल्प ग्रुप से।
जी।
बहुत सारी बेटियों के मन में ये भी होता होगा जहाँ आज आप बैठी हैं, कभी आने वाले समय में वो भी बैठें। तो जो भी आपके मन में एक मैसेज है उनके लिए, एक उम्मीद है उनके मन में कि हम भी यहाँ पे बैठेंगे, आपका उनके लिए क्या मैसेज रहेगा?
हाँ, सबसे पहले तो मैं उनको ये बोलती हूँ कि आप खूब पढ़ाई करो, क्योंकि इतनी संसाधन, इतनी सुविधाएँ सरकार दे रही हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी दे रहे हैं, तो मैं उनको सबको मोटिवेशन करती हूँ कि आप लोग खूब पढ़ो, खूब आगे बढ़ो बेटा, और आप अपने मम्मी पापा का भी नाम रोशन करो और अपने गुरुजनों का भी नाम रोशन करो। तो जहाँ पे भी मैं जिस विद्यालय में जाती हूँ तो ये बात को ज़रूर बताती हूँ कि पहले ऐसा था, और मैं अपनी कहानी भी बताती हूँ उनको कि उस समय में जब मैं पढ़ रही थी तो कोई संसाधन नहीं थी, आज के समय में इतने संसाधन माननीय प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं, तो आप लोग खूब आगे बढ़ो, खूब आगे बढ़ो, खूब पढ़ो और आप अपने नाम रोशन करो, ये बात बताती हूँ।
हम्म।
और इसके बाद आप आगे बढ़ें, IAS आईपीएस बने, इसके बाद आगे चल करके जब आपको लगता है कि नहीं अब हम पॉलिटिक्स में आना है, तब आप बाद में पॉलिटिक्स में आइएगा, अभी तो खूब आगे बढ़ें, अपने नॉलेज बढ़ाएं।
बहुत ही अच्छी बात कही आपने, पढ़ाई पे ध्यान रखें, IAS आईपीएस ऑफिसर बने, अपने सारे सपनों को वो उड़ान दें जो आपने ठाना हुआ है कि आपको करना है। इसी मैसेज के साथ आज का ये शो ख़त्म होता है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी धन्यवाद।
उम्मीद है आप सभी को उनकी कहानी पसंद आई होगी और अगले एपिसोड में हम मिलेंगे एक नई शख्सियत के साथ, हम जानेंगे उनकी कहानी उन्हीं की जुबानी। धन्यवाद।